नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल ज्ञान चैनल में आप सभी लोग का स्वागत है। हम आशा करते हैं आप सभी लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आप लोग के लिए एक नई जानकारी है। एयर इंडिया में सब्सिडरी कंपनी यानी सहायक कंपनी है, air transport service limited air India की है। तो उसमें लगभग छः सात पोस्ट के लिए वैकेंसी ओपन हुई है। तो उसी की जानकारी देने के लिए हम ये वीडियो आप लोग के लिए आए हैं। जो चयन का तरीका होगा केवल इंटरव्यू बेस्ड होगा और ट्रेड टेस्ट के आधार पर होगा। फॉर्म जो है ऑफलाइन है, इंटरव्यू के माध्यम से चयन होगा और ये कॉन्टैक्ट बेस पे होगा। तीन साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट रखा जाएगा। अगर आपका पास परफॉर्मेंस यहाँ पे देखिए लिखा है परफॉर्मेंस सही है तो आपके पास बढ़ा दी जाएगी। तो इसी की जानकारी हम देने आए हैं आपके पास। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और चैनल पे अगर आप हमारे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे जरूर प्रेस करिएगा ताकि मैं कोई भी वीडियो लेकर आऊँ तो उसकी जानकारी आपके पास नोटिफिकेशन के माध्यम से पहुँच जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो और देखते हैं किस प्रकार अप्लाई करना है। तो देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं air India transport service limited में ये ओपन हुई है। एयर इंडिया की सब्सिडरी कंपनी है। वॉक इन रिक्रूटमेंट है, इंटरव्यू के माध्यम से चयन होगा। ईस्टर्न रीजन के लिए वैकेंसी ओपन हुई है, यानी कोलकाता एयरपोर्ट में आपका चयन होगा, स्टेशन पे वर्क मिलेगा। उसके बाद आपको इंडिया में कहीं भी ये भेज सकते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए कोलकाता एयरपोर्ट के लिए ये है। उसके बाद यहाँ पे देखिए जो कॉन्टैक्ट बेसिस पे यहाँ पे वैकेंसी है, तीन साल का कॉन्टैक्ट होगा। अगर आपके पास परफॉर्मेंस आपका सही होगा तो आपकी जो इंक्रीज़ कर दी जाएगी ड्यूरेशन आपका। उसके बाद और रिक्वायरमेंट अगर कंपनी की होती है तो इंक्रीज कर दी जाएगी आपकी। उसके बाद नीचे वैकेंसी दिए गए हैं, किस पोस्ट में कितनी वैकेंसी है यहाँ पे देख लीजिए। कस्टमर एजेंट के लिए साठ है, हैंडीमैन के लिए एक सौ एक है, सीनियर रैम सर्विस एजेंट के लिए चार पोस्ट हैं और रैम सर्विस एजेंट के लिए यहाँ पे पच्चीस पोस्ट हैं और यूटिलिटी एजेंट और रैम ड्राइवर के लिए अंठावन पोस्ट हैं और ramp service agent utility agent cum ramp driver Patna के लिए केवल दो पोस्ट हैं यहाँ पे। ये सारे पोस्ट कोलकाता के लिए हैं, इस बात का ध्यान देना है। और ये दो पोस्ट पटना स्टेशन के लिए होगा, एयरपोर्ट के लिए। अगर आप कस्टमर एजेंट में अप्लाई करते हैं तो पाँच जनवरी को आपका इंटरव्यू होगा। वेन्यू जो होगा Air India limited, engineering complex, new technical area, Dum Dum, Kolkata. ये पिन कोड है seven double zero zero five two और opposite side to airport speed post office. ये वेन्यू होगा सारे पोस्ट के लिए, यहीं पे सभी का इंटरव्यू होगा, लेकिन डेट अलग अलग माध्यम से अलग अलग पोस्ट का होगा। कस्टमर एजेंट के लिए पाँच जनवरी दो हज़ार उन्नीस को इंटरव्यू होगा नौ बजे से। उसके बाद हैंडीमैन के लिए उन्नीस जनवरी दो हज़ार उन्नीस को होगा। उसके बाद इन दोनों पोस्ट के अलावा पोस्ट नंबर तीन, चार, पाँच, छः, इन चारों पोस्ट में अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपका इंटरव्यू होगा बारह जनवरी दो हज़ार उन्नीस को। इस बात को आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे देखते हैं जो यहाँ पे क्वालिफिकेशन क्या है, किस किस पोस्ट के लिए और एज क्या रखी गई है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है और ग्रॉस सैलरी क्या है, उसके बारे में हम देखेंगे। कस्टमर एजेंट में अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपके पास ग्रेजुएट होना अनिवार्य है, मस्ट है। यहाँ पे दिया गया है ten plus two plus three pattern पे। आपके पास कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए और मस्ट है आपके पास सिक्स मंथ का एक्सपीरियंस होना चाहिए कंप्यूटर क्षेत्र में। टिकटिंग वगैरह या कंप्यूटराइज पैसेंजर टिकट चेकिंग इन सब क्षेत्र में आपके पास। और शुड है भी आपके पास नॉलेज हिंदी, अंग्रेजी, इंग्लिश, माफ़ी चाहूँगा, हिंदी और अंग्रेजी पढ़ने और लिखने का ज्ञान होना चाहिए। और किसी भी आपके पास एक सब्जेक्ट में लोकल लैंग्वेज या हिंदी का ज्ञान होना चाहिए, बोलने का, पढ़ने का और लिखने समझने का ये ज्ञान होना चाहिए आपके पास। जो ग्रॉस सैलरी होगी इसमें बीस हज़ार एक सौ नब्बे रुपये होगी और चयन का तरीका होगा केवल स्क्रीनिंग होगा, चयन का माध्यम होगा, इंटरव्यू बेस्ड होगा केवल। उसके बाद देखिए जनरल कैंडिडेट हैं तो आपके पास मैक्सिमम एज लिमिट अट्ठाईस साल होगी। इसके बाद अगर आप ओबीसी हैं तो प्लस थ्री इयर्स और एक्सटेंड कर दिया जाएगा आपके पास, आपको छूट दी जाएगी, रिजर्वेशन मिलेगा। और S C S T community से हैं आप तो प्लस पाँच ईयर, अट्ठाईस में पाँच जोड़ देंगे तो तैंतीस होगा, अट्ठाईस में तीन जोड़ेंगे तो ओबीसी के लिए इकतीस साल और वो एस सी एस टी हैं तो तैंतीस साल मैक्सिमम एज लिमिट होगा। उसके बाद हैंडीमैन में अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपके पास मस्ट है टेंथ पास होना चाहिए। उसके बाद आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए वन ईयर का loading unloading functional any organisation supported by experience certificate आपके पास होना चाहिए इस क्षेत्र में। उसके बाद आपको ज्ञान होना चाहिए इंग्लिश का, बोलने पढ़ने लिखने समझने का, और किसी भी एक लोकल लैंग्वेज हिंदी या लोकल लैंग्वेज में आपको भी समझने का और बोलने का ज्ञान होना चाहिए। ग्रॉस सैलरी जो होगी सोलह हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये होगी और इसमें हाइट भी रखा गया है नॉट बिलो यानी एक साठ यानी एक सौ साठ सेंटीमीटर से कम आपकी हाइट नहीं होनी चाहिए अगर फॉर फीमेल के लिए, मेल कैंडिडेट के लिए, पुरुष के लिए। उसके बाद आप S C S T candidate हैं तो आपको दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर की छूट दी जाएगी। और अगर आप वेस्टर्न रीजन से हैं तो उसके बाद भी आपको छूट दी जाएगी और डॉक्टर सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए हाइट में। उसके बाद इसमें ग्रॉस सैलरी बता दिया सोलह हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये होगी। जो चयन का तरीका होगा तीन दो माध्यम से होगा। इसमें पहला स्क्रीनिंग होगा और फिजिकल टेस्ट भी होगा। इसमें इस बात को ध्यान रखना है आपको। एज हमने बता दिया है सभी पोस्ट के लिए, इसमें अट्ठाईस साल, इकतीस साल ओबीसी के लिए और तैंतीस साल जो होगा वो S C S T candidate के लिए होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम जो पोस्ट है हमारा सीनियर रैम सर्विस एजेंट के लिए है। इसमें आपको थ्री इयर्स अगर आपने diploma किया है थ्री इयर्स का तो चलेगा, लेकिन जो ब्रांच है उसमें mechanical, electrical, production, electronics, automobile engineering recognise by state government से होना चाहिए। अगर इसके अलावा आपने अगर ITI किया है तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। N C T V T total three years का होना चाहिए ITI आपका, यानी कि दो साल की ITI और एक साल की अप्रेंटिसशिप, टू प्लस वन के प्रोसीजर के हिसाब से होना चाहिए आपके पास, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो ट्रेड होगा ITI का, कौन से ट्रेड के लिए यहाँ पे वैकेंसी मांगी गई है, देखिए यहाँ पे मोटर व्हीकल से आपने किया है तो भी आप भर सकते हैं, ऑटो इलेक्ट्रिकल या air conditioning, diesel mechanic, bench fitter या वेल्डर। अगर आपने वेल्डर से ITI किया है तो आपके पास वन ईयर का इसमें सर्टिफिकेट भी होना चाहिए, इस बात को आपको ध्यान रखना है। उसके बाद after passing SSC equivalent examination with Hindi, English या लोकल लैंग्वेज, कोई भी हाई स्कूल में आपका एक लैंग्वेज होना चाहिए, हिंदी, इंग्लिश या लोकल कोई एक लैंग्वेज, इस बात को आपको ध्यान रखना है। Preference will be given below the candidate with local language, और इसमें भी बोलने समझने पढ़ने का ज्ञान आपके पास होना चाहिए, इस बात को आपको ध्यान रखना है। चलिए इसमें अभी और नेक्स्ट देखेंगे क्या क्या है। इसमें आपको मस्ट है टू इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए मेंटेनेंस के क्षेत्र में, ऑपरेशन के क्षेत्र में, ramp equipment and ramp handling procedure at the airport या इसके अलावा मेंटेनेंस एंड ऑपरेशन का ज्ञान ऑटोमोबाइल्स या हाइड्रोलिक इक्विपमेंट या ऑटोमोबाइल के क्षेत्र में भी रहेगा तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इनकेस वेल्डर से हैं तो आपके पास टू इयर्स का experience should be over and above the minimum qualification experience, total three years का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास। टोटल सैलरी जो होगी वो बीस हज़ार दो सौ नब्बे रुपये होगी। ग्रॉस सैलरी चयन का जो तरीका होगा स्क्रीनिंग होगा और सेकंड जो होगा वो ट्रेड टेस्ट होगा आपके पास, जो भी आप जिस भी ट्रेड से हैं। उसके बाद आपको compromise of trades knowledge and driving test भी होगा आपका। इसमें ड्राइविंग लाइसेंस भी आपको चाहिए, इस बात को ध्यान रखना है। यहाँ पे देखिए लर्निंग लाइसेंस या payment receipt of the licence अगर आपने पास अप्लाई किया है तो ड्राइविंग लाइसेंस का पेमेंट का स्लिप भी आपको ले जाना होगा। अगर आपके पास लाइसेंस है तो चलेगा। उसके बाद लाइसेंस का भी टेस्ट होगा, यहाँ पे इन्होंने दे रखा है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम। उसके बाद आपको एज के बारे में हमने बता दिया, तो आगे चलते हैं। रैम सर्विस एजेंट के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो इसमें भी diploma मांगा गया है थ्री इयर्स के लिए, जो ब्रांच है mechanical, electrical, production, electronics, automobile engineering, ये सारे ब्रांच हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने ITI किया है तभी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। थ्री इयर्स का एन सी टी वी टी या टू इयर्स का अगर आपने पास ITI किया है, वन ईयर का अप्रेंटिसशिप है तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप वेल्डर हैं तो वेल्डर के लिए आपके पास वन ईयर का एक्स्ट्रा एक्सपीरियंस होना चाहिए, इसमें भी मेंशन किया गया है, इस बात को ध्यान रखना है आपको। उसके बाद देखिए यहाँ पे हिंदी, इंग्लिश, लोकल लैंग्वेज का पढ़ने लिखने का ज्ञान होना चाहिए आपके पास, लोकल लैंग्वेज यहाँ पे दे दिया गया है। जो अगर आप कोलकाता में ज्वाइन करते हैं तो आपको यहाँ पे कोलकाता के लिए बीस हज़ार एक सौ नब्बे रुपये ग्रॉस सैलरी होगा, पटना के लिए लेते हैं तो आप अठारह हज़ार तीन सौ साठ रुपये होगा। उसके बाद देखिए इसमें चयन का माध्यम तीन माध्यम से होगा, स्क्रीनिंग, ट्रेड टेस्ट, उसके बाद कॉम्प्रोमाइज़ ऑफ ट्रेड नॉलेज होगा और उसके बाद ड्राइविंग टेस्ट भी होगा। इसमें एज के बारे में हमने आपको बता दिया है। उसके बाद देखिए आपके पास यहाँ पे उसी में अभी रैम्प एजेंट में आपको देखिए preference will be given below candidate consider local language का ज्ञान। उसके बाद valid heavy motor vehicle driving licence at the time of appearing for trade test और preference will be given to experience candidate. उसके बाद आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस भी होना चाहिए और ट्रेड टेस्ट के समय आपके पास हैवी व्हीकल का लाइसेंस भी होना चाहिए, इस बात को ध्यान रखना है आपको। उसके बाद अगर आप यूटिलिटी एजेंट कम रैम्प ड्राइवर के लिए आप अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे आपको बता देते हैं मिनिमम क्वालिफिकेशन जो होगा वो टेंथ स्टैंडर्ड पे होगा, आपके पास हाई स्कूल पास होना चाहिए। उसके बाद मस्ट है valid heavy motor vehicle driving licence होना चाहिए, लैंग्वेज का ज्ञान होना चाहिए आपके पास, इंग्लिश नॉलेज और कोई भी लोकल या हिंदी लैंग्वेज का आपके पास पढ़ने लिखने समझने का ज्ञान होना चाहिए। कोलकाता के लिए अठारह हज़ार तीन सौ साठ रुपये सैलरी होगी और पटना स्टेशन के लिए आपके पास पंद्रह हज़ार छः सौ साठ रुपये होगा। चयन का जो माध्यम होगा वो भी यही होगा, इसमें भी स्क्रीनिंग और टेस्ट टेस्ट होगा, उसके बाद ड्राइविंग टेस्ट होगा आपका। चलिए इसमें नोट यहाँ पे कुछ दिया गया है आपके बारे में, इसको बता देना। The candidate should carry their passport PAN card and Aadhaar card if available and such candidate would be given due weightage in selection. इनका वेटेज दिया जाएगा अगर आपके पास ये अवेलेबल होगा, तो इस बात को ध्यान रखना है आपको। चलिए कैसे अप्लाई करना है इसको देख लेते हैं हम। यहाँ पे देखिए अप्लाई कैसे करना है, how to apply. Application meeting with the eligible criteria mention in the advertisement as soon first December advertisement जारी किया गया था ये। उसके बाद देखिए के अनुसार आपको यहाँ पे दिया गया है are required working in personal of the venue. Interview के माध्यम से होगा, जो भी वेन्यू इसमें एडवर्टाइजमेंट में दर्शाया गया है उस वेन्यू पे ये यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद यहाँ पे देखिए and time as specified above along with the application form, आपको APPLICATION FORM फिलअप करना है और लेकर जाना है। Form duly filled in the and copy of the, यहाँ पे देखिए एक मिनट, हाँ टेस्ट, उसके बाद certificates as per attach application format, जो भी इसमें मांगा गया है सर्टिफिकेट्स उसको अटैच करना है और ड्यूली फील्ड अपने हाथ से भरना है आपको इसमें। और नॉन रिफंडेबल फीस आपको बनाना है डिमांड ड्राफ्ट, जो कि किसके फेवर में होगा, Air India air transport service limited, जो भी मेंशन किया गया सेम यही होगा। पेएबल एट मुंबई के लिए होगा, इस बात को ध्यान रखना है, गलती नहीं करना है। उसके बाद डिमांड ड्राफ्ट के पीछे आप अपना फुल पूरा नाम लिखेंगे और मोबाइल नंबर मेंशन करेंगे डिमांड ड्राफ्ट के पीछे। अगर आप S C S T community से हैं तो आपके पास एक सर्विसमैन है तो फीस आपको डिमांड ड्राफ्ट बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद देखिए यहाँ पे ए रिसेंट तीन महीने से पुराना फ़ोटो नहीं होना चाहिए आपके पास, पेस्ट जो आप APPLICATION FORM पे पेस्ट करेंगे फ़ोटो। उसके बाद देखिए सेल्फ अटेस्टेड कॉपी होना चाहिए, उसमें APPLICATION अभी मैं दिखाऊंगा किस प्रकार का APPLICATION है। तो पोस्ट नंबर जो वहाँ पे है मेंशन है तीन चार आठ ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह और अट्ठारह का आपके पास मस्ट है, आपको अटैच करना है वो डॉक्यूमेंट। इन सारे नंबर पे जो भी डॉक्यूमेंट मांगे गए हैं उन डॉक्यूमेंट को अटैच करना है, तभी आप फॉर्म भर सकते हैं। उसके बाद देखिए original certificate should not be submit नहीं करना है अलॉन्ग विथ द APPLICATION के साथ, लेकिन आपको लेकर जाना है ओरिजिनल वेरिफिकेशन के समय। वहाँ पे जब इंटरव्यू होगा तो आपको ओरिजिनल लेकर जाना है, लेकिन APPLICATION के साथ सबमिट नहीं करना है, केवल जेरोक्स सबमिट करना है। आगे देखते हैं, देखिए यहाँ पे candidate belonging to OBC category must have, यहाँ पे देखिए must have submitted a duly attested photocopy of the caste certificate आपको लगाना है एस सी एस टी से तभी वो भी सेंट्रल गवर्नमेंट का कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। Government of India and not by the state government, इस बात को आपको ध्यान रखना है। APPLICATION working in the government, अगर आप गवर्नमेंट वर्क कर रहे हैं, सेमी गवर्नमेंट कर रहे हैं, पब्लिक सेक्टर में है, तो आपके पास नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी लगाना होगा, इस बात को ध्यान रखना है आपको। जनरल कंडीशन कुछ दिए गए हैं यहाँ पे, कोई भी गलत जानकारी आपको नहीं देनी है।
इसमें फॉर्म भरते समय। उसके बाद मेरिट ऑर्डर में वैकेंसी होगी, जो भी S C S T O B C के लिए रिजर्वेशन होगा वो दिया जाएगा आपको। पीरियड ऑफ कॉन्ट्रैक्ट जो है उसके हिसाब से वैकेंसी ओपन होगी, पीरियड पूरा हो जाएगा तो आपको निकाल दिया जाएगा। अगर समय से पहले वर्क पूरा हो जाता है तभी ये निकाल सकते हैं, लेकिन ऊपर साफ मेंशन किया गया है अगर आपका परफॉर्मेंस सही होगा तो आपका जो है ड्यूरेशन वो इंक्रीज़ कर दिया जाएगा। इस बात को ध्यान नहीं देना आपको। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम। ये कुछ यहाँ पे डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा गलत जानकारी देंगे तो ये सारा पढ़ लीजिएगा आप लोग। मैं इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूंगा एडवर्टाइजमेंट का। जो मुख्य जानकारी है वो हमने दे दिया है आपको, और आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो कृपया लाइक करेंगे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे ताकि सभी कैंडिडेट इसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकें। उसके बाद अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर जरूर प्रेस करिएगा। इस वैकेंसी से रिलेटेड कोई भी समस्या आपको आती है तो कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट करिएगा, हम आपकी तुरंत सहायता करेंगे। उसके बाद आपको मैं फॉर्म दिखा देता हूँ किस प्रकार का फॉर्म आपको फिल। देखिए यही वो फॉर्म है जो आपको भरना है, Air India air transport service limited, यही वो फॉर्म है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए ये फॉर्म है, यहाँ पे देख सकते हैं, ये आपको अपने हाथ से ही भरना है और ये फॉर्म भर के आपको ले जाना है वहाँ पे वेन्यू पे। इसको कहीं भेजना नहीं है, आपको साथ में ले जाना है, डिमांड ड्राफ्ट अटैच करना है, जीरोक्स कॉपी भी लगाना है इसमें, और कौन-कौन सा सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स आपको लगाना है। यहाँ पे देखिए list of original documents, certificate for verification के समय आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं। यहाँ पे देखिए ये सारा मेंशन किया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये देखिए इस जो ये फॉर्म है, मैं इसका लिंक भी दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, डाउनलोड कर लीजिएगा और प्रिंट आउट निकाल के आप फॉर्म फिल कर लीजिएगा। तो आशा करते हैं फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और वीडियो पसंद आएगा तो ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा, चैनल को भूलिएगा मत, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। मैं आपसे निवेदन करता हूँ, कोई भी समस्या आएगी तो प्लीज़ कमेंट करिएगा, मैं आपको तुरंत सहायता करूँगा। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।